आगे सीम योगी ने आईके स्टोर का वर्चुली आज शिलन्यास किया है बड़ी खबर आपको बता रहे हैं मुख्यमंत्री योगियाद इतना अपनी वर्चुली शिलन्यास का इस दुरान उन्होंने अपने वर्चुल समोधन में निवेश प्रदेश की कानू विवस्ता और बिजनेस के लिए के गए रिफॉर्म और प्रियास के प्रणाम सरूप आज उत्तर प्रदेश इन्वेस्मेंट के एक बहतरीन डिस्टिनेशन की रूप में सामने आया है इसने उत्तर प्रदेश के अंदर अनिम्प्लाइमेंट के रेट को भी कम करने में काफी मदद की है गौतम पुद्यनगर जन्पद भारत के अंदर अपनी बहत्रीन इंफरस्ट्रक्चर के लिए आज जाना जा रहा है नुएडा इंटरनेशनल एरपोर्ट एक बहत्रीन स्विवधाओं से युक्त हो करके भारत के अंदर अनेक स्विवधाओं से वहां के निवेशकों को एक नई स्विवधा अपलब्द कराने के लिए तयार है यह चेतर लाजिस्टिक की दिससे भी अत्यंत महत्तोपूर है बड़ते आगे मुखे मंत्री योगी आदितनात आज नोड़ा पहुचे थे जहां पर उन्होंने सुड़िश कंपनी आइकिया का वर्चुली शुरन न्यास किया इस दोरान कई अधिद्य भी मौजूद रहे इस मौके पर आधियो की मंत्री नंद कोपाल नंदी समेट आइकिया इंडिया के सीई ओ समेट कई अधिकारी मौजूद है बतादे कि सुड़िश कंपनी आइकिया ने 2018 में भारत में अपना पहला स्टोर हैदरबाद में खुला था 2020 में मौंबई में अपना दूसरा स्टोर खुला था नोड़ा में कंपनी का तीसरा स्टोर और पहला शॉपिंग मौल होगा आज के दिन आईगिया जैसी कंप्टी लाइबग छे सो फिट्ट मूची बिल्डिंग बरेंगी तो जो मैट्रोल स्टेशन है उसको जोड़ने का काम करेंगे विफुट और बिजेस से जो जा रहे हैं और सौपिंग मौल के अंदर से जाएंगे कानून के उस्था हो तक उत्रप्देश में इंफास्टेक्चर इस पर काम आए बढ़ते हांगे ओलंपिक काउंसिल